नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Horti Mantra में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं important MCQs on soil science, जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, MCQs है वो Soil Science पे हम लेकर आए हैं, जो कि जो मध्य प्रदेश की जो आगामी परीक्षा है SADO, SHDO, RAEO और RHEO जो एग्ज़ाम होने वाली है उसके लिए जो मृदा विज्ञान है उसके जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो उनको हम लेकर आए हैं। ये जो सभी यहाँ प्रश्न जो हमने लिए हैं ये कहीं ना कहीं पहले किसी न किसी प्रतियोगिता पूर्व परीक्षा में पहले पूछे जा चुके हैं। तो आज का जो हमारा जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है highest soil salinity tolerant crop. ऐसी कौन सी फसल है जो कि जो क्षारीय मृदा है उसके प्रति सहनशील होती है। ऑप्शन ए है बार्ले, ऑप्शन बी है राइस, ऑप्शन सी है वीट या ऑप्शन डी है बाजरा। तो जो हाईएस्ट सैलिनिटी टॉलरेंट क्रॉप है वो है जो बार्ले। बार्ले मतलब हमारा जो जो है ये हाईएस्ट सैलिनिटी टॉलरेंट होता है, मतलब ये क्षारीय की मृदा के प्रति बहुत ज़्यादा सहनशील होता है। अगला प्रश्न आता है central soil and water conservation, central soil and water conservation research and training institute is located at. जो central soil and water conservation का जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है वो कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है देहरादून, ऑप्शन बी है करनाल, ऑप्शन सी है लुधियाना या ऑप्शन डी है उदयपुर। तो जिसका जो करेक्ट आंसर है वो है Dehradun. Central soil and water conservation research and training institute कहाँ स्थित है? तो ये देहरादून में स्थित है। कहाँ स्थित है? तो ये देहरादून में स्थित है। अगला प्रश्न है soil pH, soil with pH less than 3.5, ऐसी कौन सी मृदा है जिसका जो पीएच है ये 3.5 से भी कम होता है? ऑप्शन ए है ultra acidic soil, option B है low alkaline soil, option C है लो एसिडिक सॉइल या ऑप्शन डी है अल्ट्रा अल्कलाइन सॉइल। तो जो करेक्ट आंसर है वो है ultra acidic soil. Ultra acidic जो सॉइल होती है उसका जो पीएच होता है वो साढ़े तीन से भी कम होता है, मतलब तीन दशमलव पाँच से भी उसका पीएच कम होता है। अगला प्रश्न है वाटर कंजर्वेशन स्टडीड अंडर, जो वाटर कंजर्वेशन है या वह जल संरक्षण है उसका जो अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? ऑप्शन ए है Soil Science, ऑप्शन बी है एग्रोनॉमी, ऑप्शन सी है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या ऑप्शन डी है एक्सटेंशन। तो जो वाटर कंजर्वेशन है उसकी जो स्टडी की जाती है किसके अंतर्गत की जाती है? तो इसको स्टडी की जाती है Soil Science, मृदा विज्ञान के अंतर्गत इसकी स्टडी की जाती है। अगला प्रश्न है पीएच ऑफ अल्कली सॉइल, जो क्षारीय मृदा होती है उसका पीएच कितना होता है? क्षारीय मृदा होती है उसका पीएच कितना होता है? ऑप्शन ए है छः से कम, ऑप्शन बी है सात दशमलव जीरो, ऑप्शन सी है आठ से अधिक या ऑप्शन डी है सात दशमलव दो। तो जो अल्कली सॉइल है, जो क्षारीय मृदा है उसका जो पीएच होता है ये आठ से अधिक होता है। कितना होता है? आठ से अधिक होता है। अगला प्रश्न है which of the following state having highest area of alkali soil, जो कौन सा स्टेट है जिसमें जो अल्कली सॉइल है उसका जो क्षेत्रफल है वो सर्वाधिक होता है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है बिहार या ऑप्शन डी है गुजरात। तो जो highest area of alkali soil की बात की जाए तो सबसे अधिक जो क्षेत्रफल है अल्कली सॉइल का ये कहाँ है? तो ये उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में अल्कली सॉइल का जो क्षेत्रफल है वो सबसे अधिक है। अगला प्रश्न आता है, in which zone soil minerals are deposit after leaching known as illuvial. ऐसा कौन सा संस्तर है या ऐसा कौन सा होरिजन है जिसमें जो मिनरल्स है लीचिंग के बाद जहाँ डिपॉजिट होते हैं, जहाँ इकट्ठा होते हैं और जिसको एलिवियल के नाम से जाना जाता है जाता है तो वो संस्तर कौन सा है? ऑप्शन ए है ओ होरिजन, ऑप्शन बी है बी होरिजन, ऑप्शन सी है ए होरिजन या ऑप्शन डी है सी होरिजन। तो जो करेक्ट आंसर है वो है बी होरिजन। बी होरिजन को ही इलिवियल नाम के से जाना जाता है और इस संस्तर में क्या होता है कि जो सॉइल मिनरल्स है, जो मृदा के पोषक तत्व है या खनिज तत्व है वो लीचिंग के बाद यहाँ आकर इकट्ठे होते हैं, इसलिए इसको इलिवियल कहा जाता है। अगला प्रश्न है, soil strength is measure by. जो सॉइल स्ट्रेंथ है उसको किसके द्वारा मापा जाता है या मेजर किया जाता है? ऑप्शन ए है थर्मोमीटर, ऑप्शन बी है पेनेट्रोमीटर, ऑप्शन सी है डायनामोमीटर या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस। तो जो सॉइल स्ट्रेंथ है उसको जो किसके द्वारा मापा जाता है तो सॉइल स्ट्रेंथ को मापा जाता है पेनेट्रोमीटर के द्वारा। किसके द्वारा? पेनेट्रोमीटर के द्वारा सॉइल स्ट्रेंथ को मेजर किया जाता है। अगला प्रश्न आता है, alkali soil is commonly reclaim by. जो अल्कली सॉइल है, जो क्षारीय मृदा है, उसका कॉमनली किसके द्वारा उसका अल्कली सॉइल या क्षारीय मृदा का सुधार किया जा सकता है? तो ऑप्शन ए है जिंक, ऑप्शन बी है सोडियम, ऑप्शन सी है जिप्सम या ऑप्शन डी है लाइम चूना। तो जो अल्कली सॉइल क्षारीय मृदा उसके सुधार के लिए जो जनरली जो यूज़ किया जाता है वो किया जाता है जिप्सम। किसका यूज़ किया जाता है जनरली क्षारीय मृदा के सुधार के लिए? तो जिप्सम का यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, soil moisture is measure by using of which instrument. जो सॉइल मॉइस्चर है उसको मापने के लिए कौन से इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है? ऑप्शन ए है टेंसीमीटर, ऑप्शन बी है हाइग्रोमीटर, ऑप्शन सी है बोरोमीटर या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस। तो जो सॉइल मॉइस्चर है उसको मेजर करने के लिए टेंसीमीटर का यूज़ किया जाता है। अगला प्रश्न आता है, soil erosion control and soil bending can be done effective by growing. जो सॉइल इरोजन है उसको कम करने के लिए और जो मृदा बंधान है जिसको मतलब सॉइल बेंडिंग कहा जाता है, तो उसके लिए किसको उगाना लाभदायक होगा? ऑप्शन ए है मेज, ऑप्शन बी है पोटैटो, ऑप्शन सी है शुगर केन या ऑप्शन डी है ग्रासेस। तो सॉइल इरोजन को कंट्रोल करने के लिए और जड़ों से जो मृदा है उसको अधिक अच्छे से बांधने के लिए किसका किसको उगाना ज़्यादा प्रभावी होगा? तो जो करेक्ट आंसर है वो है घास को उगाना ज़्यादा प्रभावी होता है सॉइल इरोजन को रोकने के लिए और मृदा कटाव से उसको बचाने के लिए। अगला प्रश्न आता है, the value of nutrient index for medium over average fertile soil. जो एवरेज फर्टाइल सॉइल है या मीडियम फर्टाइल सॉइल है उसका जो न्यूट्रिएंट इंडेक्स होता है वो कितना होता है? ऑप्शन ए है दो दशमलव चार जीरो से दो दशमलव छः तीन, ऑप्शन बी है एक दशमलव जीरो जीरो से एक दशमलव पाँच पाँच, ऑप्शन सी है एक दशमलव छः सात से दो दशमलव तीन तीन या ऑप्शन डी है दो दशमलव सात जीरो से दो दशमलव आठ तीन। तो जो न्यूट्रिएंट इंडेक्स होता है या फर्टिलिटी इंडेक्स होता है, न्यूट्रिएंट इंडेक्स किसका एवरेज और जो मीडियम फर्टाइल सॉइल है उसका जो न्यूट्रिएंट इंडेक्स है वो तो कितना होता है, तो वो होता है एक दशमलव छः सात से दो दशमलव तीन तीन। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आता है, soil fertility is reduce due to, जो सॉइल फर्टिलिटी है वो किसके कारण से आ, कम होती जाती है। ऑप्शन ए है imbalance of use of fertilizer, option B है क्रॉप रोटेशन, ऑप्शन सी है प्लॉगिंग या ऑप्शन डी है इरिगेशन। तो किसके द्वारा जो मृदा की जो उत्पादक क्षमता है या सॉइल फर्टिलिटी वो किसके द्वारा धीरे धीरे कम हो रही है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है इनबैलेंस ऑफ फर्टिलाइजर। जो उर्वरक है उनका अंधाधुंध प्रयोग या आ, सही मात्रा में उनका प्रयोग न करने पर क्या होता है कि जो मृदा की जो उत्पादन क्षमता या फर्टिलिटी वो धीरे धीरे कम होने लगती है। जबकि जो क्रॉप रोटेशन है उसके द्वारा आ, इसकी फर्टिलिटी में कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता। क्रॉप रोटेशन से मृदा की फर्टिलिटी अल्टीमेटली बढ़ती ही है। अगला प्रश्न आता है, what is the basic unit of soil classification. Soil classification या मृदा वर्गीकरण की जो बेसिक यूनिट है वो उसको क्या कहा जाता है। ऑप्शन ए है फेज, ऑप्शन बी है ऑर्डर, ऑप्शन सी है फैमिली या ऑप्शन डी है सीरीज। तो मृदा क्लासिफिकेशन या सॉइल क्लासिफिकेशन की जो बेसिक यूनिट है उसको सीरीज के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, inherent capacity of soil to supply nutrient to plant in adequate and unsuitable in suitable proportion is called. जो मृदा की जो क्षमता है किसके लिए, प्लांट को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कराने की जो क्षमता है उसको किस नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए है सॉइल सिकनेस, ऑप्शन बी है सॉइल प्रोडक्टिविटी, ऑप्शन सी है सॉइल फर्टिलिटी या ऑप्शन डी है सॉइल हेल्थ। तो जो मृदा की न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कराने की जो कैपेसिटी है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको सॉइल फर्टिलिटी के नाम से जाना जाता है। उसको किस नाम से जाना जाता है, तो उसको सॉइल फर्टिलिटी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न आता है, removal of uniform thin layer of soil by action of water. जल के द्वारा जो मृदा की एक एक जैसी पतली परत को हटाना क्या कहलाता है। ऑप्शन ए है सीट इरोजन, ऑप्शन बी है रील इरोजन, ऑप्शन सी है गली इरोजन या ऑप्शन डी है स्प्लैश इरोजन। तो जो करेक्ट आंसर है वो है सीट इरोजन। एक जैसी पतली परत के रूप में मृदा का जो कटाव कहलाता है वो कहलाता है सीट इरोजन। जबकि जो रील इरोजन है पतली पतली अवनालिका के रूप में जो क्षरण होता है उसको रील इरोजन कहता है। गली में क्या है, जो जो अवनालिका है या जो नालियाँ है वो ज़्यादा गहरी हो जाती है तो उसको गली इरोजन कहा जाता है। जबकि जो स्प्लैश इरोजन है, ये जो वाटर इरोजन है उसका जो फर्स्ट स्टेप होता है जिसमें जो जैसे ही आ, पानी की जब बूंदाबांदी होती है और जो इरोजन होता है उसको स्प्लैश इरोजन कहा जाता है। जबकि जो यूनिफॉर्म लेयर के रूप में जो इरोजन होता है उसको सीट इरोजन के नाम से जाना जाता है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो है सीट इरोजन। सीट इरोजन इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, Why black soil is ideal for cotton cultivation. Cotton cultivation या कपास की खेती के लिए जो काली मृदा है वो क्यों उपयुक्त मानी जाती है? ऑप्शन ए है हमारा it is found on plateau region, क्योंकि ये प्लेट्यू रीजन में पाई जाती है। ऑप्शन बी है हमारा it is sandy soil, option C है it is can retain moisture और ऑप्शन डी है it is black in colour. तो जो करेक्ट आंसर है वो है इट कैन रिटेन मॉइस्चर, क्योंकि इसमें जो नमी है उसको स्टोर करने की क्षमता होती है, नमी को संरक्षित करने की क्षमता होती है, इसी कारण जो ब्लैक कॉटन सॉइल है ये जो कपास की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है और इसी के लिए इसको ब्लैक कॉटन सॉइल के नाम से इसको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है PF value is measure by, जो पीएफ वैल्यू उसको किसके द्वारा मेजर किया जाता है? ऑप्शन ए है जो पीएफ वैल्यू है इज़ मेजर ऑफ, जो पीएफ वैल्यू है वो किसका मेजरमेंट है? तो जो ऑप्शन ए है सॉइल अल्कलिनिटी, ऑप्शन बी है सॉइल टेम्परेचर, ऑप्शन सी है सॉइल एरेशन या ऑप्शन डी है सॉइल मॉइस्चर। तो पीएफ वैल्यू किसके लिए आ, होती है? तो पीएफ वैल्यू होती है सॉइल मॉइस्चर के लिए। सॉइल मॉइस्चर की यूनिट होती है वो पीएफ वैल्यू उसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है which of the following is largest and most important soil group of India. जो भारत की जो मृदा है उसमें सबसे ज़्यादा और जो जो काफ़ी महत्वपूर्ण ग्रुप है सॉइल का वो कौन सा है? ऑप्शन है ब्लैक सॉइल, ऑप्शन बी है एलुवियल सॉइल, ऑप्शन सी है पेटी एंड मार्सी सॉइल और ऑप्शन डी है लेटराइट सॉइल। तो जो सबसे ज़्यादा मृदा कौन सी पाई जाती है भारत में? तो वो पाई जाती है एलुवियल सॉइल, जलोढ़ मृदा। कौन सी? एलुवियल सॉइल, जलोढ़ मृदा भारत में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अगला प्रश्न है the field capacity of soil is usually considered to be PF. जो फील्ड कैपेसिटी होती है जिसमें सॉइल मॉइस्चर को मापा जाता है तो इसको किस नाम से जाना जाता है? पीएफ। और पीएफ की वैल्यू कितनी होती है? सॉइल जो कैपेसिटी होती है, फील्ड कैपेसिटी वो कितनी होती है? ऑप्शन ए है 3.5, ऑप्शन बी है 4.5, ऑप्शन सी है 2.5 या ऑप्शन डी है 2.0। तो फील्ड कैपेसिटी जो कंसीडर की जाती है पीएफ के रूप में वो कितनी होती है? तो जो करेक्ट आंसर है वो होता है 2.5। जो 2.5 है ये पीएफ वैल्यू होती है किसकी? फील्ड कैपेसिटी की। अगला प्रश्न है micro organism having highest biomass in normal soil. जो नॉर्मल सॉइल है उसमें जो कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो ऑप्शन ए है बैक्टीरिया, ऑप्शन बी है एसी एसी एक्टिनोमाइसिटीज एक्टिनोमाइसिटीज, ऑप्शन सी है फंगी या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस. तो जो करेक्ट आंसर है वो है बैक्टीरिया। जो मृदा में सबसे ज़्यादा जो पाए जाते हैं जो वो बैक्टीरिया पाए जाते हैं, उसके बाद एक्टिनोमाइसिटीज पाए जाते हैं और उसके बाद फंगस और उसके बाद अन्य जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आते हैं वो आते हैं। तो सबसे ज़्यादा संख्या में अगर मृदा में कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं तो वो है बैक्टीरिया फर्स्ट नंबर पर, सेकंड पे एसिटोमाइसिटीज और थर्ड पे है फंगस।
अगला प्रश्न आता है the clay percentage in sandy soil. Sandy soil में जो क्ले का प्रतिशत है वो कितना होता है? ऑप्शन ए है more than 55%, option B है 40 टू 45%, ऑप्शन सी है 20 टू 20 टू 30% और ऑप्शन डी है लेस देन 10%। तो जो सैंडी सॉइल में है उसमें जो क्ले का परसेंटेज होता है वो होता है 20 टू 30%, 20 से 30% तक इसमें क्ले होती है। अगला प्रश्न आता है the potassium and phosphorus content in soil should be tested in every. जो मृदा है, मृदा में पोटेशियम और फास्फोरस कंटेंट क्या फास्फोरस की मात्रा का कितने दिन बाद या कितने समय के बाद उसको टेस्ट कराना आवश्यक हो जाता है? ऑप्शन ए है 6 मंथ बाद, एवरी 6 मंथ के बाद। ऑप्शन बी है एवरी 1 टू 2 ईयर, ऑप्शन सी है एवरी 3 टू 4 ईयर और ऑप्शन डी है six to one year, six month to 1 year. तो कितने दिनों के बाद उसमें जो पोटेशियम है और फास्फोरस कंटेंट का टेस्ट कराने की आवश्यकता होती है? तो ये इसका जो करेक्ट आंसर है एवरी 3 टू 4 ईयर, लगभग 3 से 4 साल के साल के बाद पोटेशियम और फास्फोरस का टेस्ट कराने की ज़रूरत होती है सोइल के। अगला प्रश्न है what is the order of black cotton soil. Black cotton soil का जो ऑर्डर है वो कौन सा होता है? ऑप्शन ए है अल्फीसोल, ऑप्शन बी है वर्टिसोल, ऑप्शन सी है ऑक्सीसोल या ऑप्शन डी है एंटीसोल। तो जो ब्लैक कॉटन सॉइल है उसका जो ऑर्डर है वो है वर्टिसोल, या वर्टिसोल के अंतर्गत आती है या इसको वर्टिसोल के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न आता है deposition of soil by gravity. जो हाँ ग्रेविटी के कारण जो सॉइल का डिपोजिशन होता है उसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है कोल्यूवियल सॉइल, ऑप्शन बी है एलुवियल सॉइल, ऑप्शन सी है एलोलियम सॉइल और ऑप्शन डी है रेड सॉइल। तो जो डिपोजिशन ऑफ ग्रेविटी के कारण जो सॉइल का जो डिपोजिशन होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो उसको ना जाना जाता है कोल्यूवियल सॉइल के नाम से, इसको कोल्यूवियल सॉइल के नाम से जाना जाता है। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।